एक किसान ने अपने घर में कुछ गायें और बैल पाले हुए थे। गायों का उपयोग दूध पाने के लिए तथा बैलों का उपयोग खेती के कार्यों के लिए किया जाता था। इसके अलावा घर की रखवाली के लिए किसान ने एक कुत्ता भी रखा हुआ था। कुत्ते को हमेशा दूसरे के कामों में टांग अड़ाने की आदत थी। इसलिए जब भी गायें भूसा खाने लगती तो वह जाकर भूसे के ढेर के ऊपर बैठकर उन्हें तंग करने लगता था। एक दिन कुत्ता गायों के भूसे के ढेर के ऊपर बैठा था तो गायों ने उसे वहां से हटने को कहा, परंतु कुत्ता नहीं माना। ये देखकर गायों ने इसकी शिकायत बैल से कर दी। बैल ने भी कुत्ते तो वहां से हटने को कहा, पर कुत्ता अपनी हरकतों से बाज नहीं आया। ये देखकर बैल ने कुत्ते को ऐसी दुलाती मारी कि बेचारा कुत्ता दोबारा वहां जाने की हिम्मत कभी नहीं जुटा पाया। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें हमेशा अपने काम पर ध्यान देना चाहिए, दूसरों के काम में टांग नहीं अड़ाना चाहिए।